दीन की तबलीग में चलने का मजा दे अल्लाह के रस्ते में निकलने का मजा दे हर घर पे नभी लेके गए नूर हिदायत ताइफ में गए लेके अपने दीन की दावत उम्मत का दर्द दर्द में वो दिल की कैफियत अम्मत मरी अम्मत मरी अम्मत मरी अम्मत असलाव आलेकुम वरहमतुल्ह ये जो नजम वीडियो के साथ आपने सुनी इस नजम ने इस वीडियो को समझना बहुत ही आसान कर दिया कि दिल में जब उम्मत का दर्द है उम्मत किधर और कहां जा रही है गुम्राही की तरफ उसको दावत देने के लिए जब निकलते हैं तो अल्ला के रस्ते में निकलने का जो मज़ा होता है वो निकल कर ही पता लगता है दोस्तों दुन्या भर में सर्दी का मौसम आया हुआ है हो सकता है किसी जंगा पर सर्दी ना हो लेकिन जहां जहां पर सर्दी है वहां टंपरेचर बहुत कम है और जहां माइनस टंपरेचर है वहां पर बर्फ पड़ रही है सोचिए आपके यहां जो टंपरेचर है उसका भी माइनस यानि एक से नीचे जो चला जाता है वहाँ पर बर्फ पढ़ रही है और ऐसी जंगा हो पर लोगों का जाना जो यहां ऐसी जंगा रहते हैं जहां बर्फ नहीं पढ़ती मुश्किल हो जाता है मगर तबलिगी जमात के लोग यह महसूस करते हैं कि कहां पर दीन की दावत की कमी हो रही है यह लोग जमात को तै करके उसका रुख तै करके उधर ही निकल जाते हैं ये लोग नहीं देखते कि वहाँ पर फिर बर्क पड़ रही है या वहाँ पर जो है क्या कुछ हो रहा है दोस्तों वीडियो को देखकर सिर्फ दिल से महसूस किया जा सकता है कि इतनी ठंड में किस तरह से बरफ के अंदर को चल कर पैदर जा रहे हैं क्या इन लोगों को ठंड नहीं लगती लेकिन जैसा कि वीडियो के शुरू में मैंने कहा है कि उस नजब ने हमारे लिए समझना बहुत आसान कर दिया अगर आप भी मानते हैं कि तबलीगी जमात की महनत यकिनन हम पुरी उम्मत के लिए नाफे हैं नफा मंद हैं बख्ष हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिये और शेयर जरूर कीजिये ताके लोग भी उम्मत के लिए उम्मत को समझाने के लिए ल्ला के रस्ते में निकले और अल्ला के रस्ते में निकलने का मज़ा देख ले